दोस्तों नमस्कार मैं दौलत पतूरिया अपने यूटूब चैनल और्गेनिक आणियो में आपका साविश करता हूं दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको कि तुल्सी की टहनी से तुल्सी की डंडी से भी तुल्सी को उगाया जाता है यह दिखो मैंने तुल्सी की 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 तुल्सी क दिन में मैं आपको इसका रजल्ट दिखाऊगा कि ये उख के तयार हो जाती है तो हम टहनियों से भी तुलसी को उगा सकते हैं ये देखिये ये मैं लगा रहा हूं और ये बहुत ही अच्छी तुलसी हो जाती है ये लगा दी है अब हम इसमें पानी डाल देंगे और ये आप गरों में अपनी तुल्सी का बीज अगर आपको नहीं मिलता है तो कहीं से भी टहनी तोड़के अपने गमलों में लगा सकते हैं और 15-20 दिन मैने के अंदर ये पूरी तरह से जड़ें हो जाती है और बहुत अच्छी तुल्सी पैदा होती है और तुल्सी हर घर में होनी चाहिए मैं आपको पहले वीडियो में बता चाहिए तुल्सी के बहुत सारे गुणों होते हैं बहुत भावकारी घर में होती है निकला है कि दोस्तों जो तुल्सी हम बीज से लगाते है थोड़े उसके पत्ते बड़े साइज के हैं और ये टहनिया थी तो देखे ये पुरानी तुल्सी है जो बीज से है उसके पत्ते बड़े हैं और इसके पत्ते अभी छोटे हैं ये ये टहनी से लगाई हुई तुल नजमें के दीखाता हूं कि तुलशीThere तुलसीए ऍलीट थे लगई थी तुलसी चोंचे नेसे लेके लगा ज refined बाहता हूं ये रूट है इसके बहुत सारी रूट है और ये टहनी वो क्यों ही है अगर आपको पहचान में आरी तो ये टहनी ही हांसे कटी हुई है बढ़ी शानदा रूट है और ये बहुत अच्छी तुल्ची हो चुकी है तो दोस्तों आप तुल्षी को इस तरह से भी उगा सकते हैं तो यह देखिये एक तुल्षी में पूर दिकाला के दिखाता हूं दोस्तों यह अगर वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है पसंद आईए तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें क्योंकि तुल्षी की जो अरा तुलसी हमारे घर में तुलसी माता एक बहुत अच्छी पोजेटिविटी लाती है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें मेरे इस वीडियो को पहली बार अगर मेरे चैनल को देख रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें लाइक करें दोस्तों देखो यह कितनी अच्छी रूट्स है ना और यह टैनी के इपरी है यह टैनी का यहां तक एंड है और यह सारी रूट्स बहुत अच्छी है और आप इस तुलसी को देखके ज्यादा से ज्यादा आपको अच्छा लगए तो ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और मेरी वीडियो को बहुत प